जय गुरु जी जय गुरु जी संगत जी। गुरु जी के चरणों में वंदन और आई हुई प्यारी प्यारी गुरु जी की संगत को जय गुरु जी। महाराज का अनंतम अनंतम शुक्राना जो आज ये सेवा बख्शी। नवरात्रि का दिन है, सारी संगत को महाराज बस ऐसे ही प्यार करते रहे और नवरात्रि की तरफ़ से जो नौ दुर्गा के दिन हैं इन दिनों तो सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ऐसे ही मालिक बस सत्संग सेवा और सिमरन की दात बख्शते रहे। पहले इतनी सोझी नहीं थी, अकल नहीं थी तो सेवा के लिए मना कर देते थे। पता नहीं था कि सेवा का मतलब सेवा हुक्म से होती है, अपने मन से नहीं होती। और एक लाइन शब्द में सुनाई कि गुरपीरादी चाकरी महाकरडी महाकरडी सुखदाई। तो मुझे जब भी मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ या कुछ ऐसा होता है तो मैं इस शब्द को हमेशा याद करती हूँ कि गुरु की जो चाकरी है, जो उनकी सेवा है, वो करडी होती है, लेकिन उसका रस बाद में बहुत अच्छा और बहुत मीठा वो उसका परिणाम निकलता है। तो मैंने तभी डिसाइड कर लिया था कि हाँ सेवा में जाना है। तो जो संगत आए हुए थे घर में, वो बोले कि मैंने कहा कि मुझे नाइन, मुझे लग रहा था कि मैं नाइन थर्टी से पहले तो सेवा में पहुँच ही नहीं सकती गुरुजी, लेकिन हाँ आपका हुक्म हुआ है, मैं पहुंचूँगी ज़रूर। तो ऐसे करते करते बस वो अभी दस बजे के करीब निकले और मैं सीधा बस उनको बोल के और मैं सेवा में हाजिर हो गई। तो मालिक थोड़ा लेट हो गई, उसके लिए माफ़ी दें। पर इस बात का मैं अनंतम अनंतम शुक्राना करती हूँ गुरुजी से कि गुरुजी ने इतनी सोझी बख्श दी है कि जब हुक्म होता है तो उस हुक्म को जैसे मर्ज़ी करना है पर करना है, क्योंकि गुरु का सिख वही होता है। जब हम गुरबानी से गुरु महाराज ने हमें जोड़ा है और गुरु महाराज ने गुरबानी से जोड़ने का मतलब यह है कि जो जो जितने भी गुरु हुए और उनकी उनका जो हम जीवनी पढ़ेंगे तो उन्होंने कितनी कितनी मतलब अपने गुरु के एक हुक्म के लिए कैसे कैसे वो सिख अपनी मतलब अपने शरीर की तन मन धन की बिना परवाह की और उस आ, सेवा को करने के लिए कैसे तत्पर हो जाते थे और उसके लिए चाहे उन्हें कितना भी कष्ट होना कष्ट सहना पड़ता था। तो हमें तो बस एक ही छोटी सी लाइव आके सेवा करनी होती है और उसके लिए भी जब दिमाग नहीं था अक्ल नहीं थी या ये समझो कि वही बात है कि अभी भी मैं पूरी नहीं गई है लेकिन उस टाइम शायद बहुत ज़्यादा थी तो मैंने कहती थी नहीं आंटी मैं नहीं आ रही आज मैं नहीं आ रही आज। तो मुझे आज सबसे ज़्यादा इस बात की बहुत खुशी हो रही है कि गुरुजी ने आज मुझे ये चीज़ सिखा दी है कि नहीं, सेवा का हुक्म है तो हुक्म है, क्योंकि वो गुरु ही करवाता है सेवा। तो इस बात का अनंतम शुक्राना। और संगत जी, मैं स्टार्टिंग में की जर्नी शेयर करती हूँ। शुरुआत में जब मैं गुरुजी से जुड़ी ट्वेंटी में जुड़ी थी जब फ़र्स्ट कोरोना आया था, और जब उस टाइम पे जब नवरात्रा आया तो उस टाइम पे हम इतना सत्संग सुन चुके थे कि गुरुजी ये कहते थे कि हर एक तुम भगवान से मांगने लग जाते हो और माता रानी मेरी धी है तो उसको क्यों परेशान करते हो, मैं बैठा हूँ ना। और ये इस चीज़ को गुरुजी ने प्रैक्टिकल करके दिखाया, जो हम भगवानों को इतना पकड़ के उनकी मूर्तियों को बहुत ज़्यादा उससे सजाते हैं या वो करते तो एक तरीके से ईश्वर हमारे साथ बन जाते हैं और वो बिल्कुल ही हमारे मतलब हमारे कार्य करने के लिए बाधित हो जाते हैं। तो गुरुजी का जो ये वचन था, ये मुझे शुरू में नहीं समझ में आया। जब मैं जुड़ी और जैसे जैसे प्रैक्टिकल उन्होंने मेरे हाथ से करवाया कि तो मुझे ये चीज़ें बहुत तरीके से गुरुजी ने समझाई। लेकिन पहला नवरात्रा था तो वहम भी था थोड़ा मन में तो मैंने गुरुजी से यही कहा कि गुरुजी मुझे पता है, ये पता है कि माता रानी से कोई मांगना नहीं है, लेकिन आपकी धी है तो आप विराजमान हो और आपकी बेटी को नौ दिन में आपके पास बिठा रही हूँ। तो मैंने गुरुजी का स्वरूप चौकी पे रखा, फिर माता रानी को बैठाया और मैंने उस टेबल पे अच्छे से सजाया और मैंने बिल्कुल कोई मन्नत नहीं मांगी मा, माता रानी से। पहले मैं यही करती थी कि इस बार नवरात्रे आएँगे, ये मन्नत मांगनी है, ये पाठ करने हैं, इतना चलिया करना है, ऐसे वो मन्नतों वाली जो पूजा थी वो करती थी। तो फिर लेकिन मैंने गुरुजी से जुड़ के फिर माता रानी को ऐसे बैठाया और मैंने खेतरी भी बीजी। तो जब मैं एक बार गुरुजी की थाली से जाके उनको भोग लगाने के लिए जा रही थी तो मैंने भोग लगा दिया गुरुजी को और एकदम से मुझे इवन नॉर्मल डेज में मैं प्याज नहीं रखती थी, लेकिन नवरात्रि में मेरे को ऐसा लगा कि हाँ मैंने गुरुजी को भोग तो लगा दिया और प्लेट ढक के रख भी दिया, लेकिन मैंने प्याज तो नहीं रखी। फिर मैंने कहा नहीं, कहते हैं कि भगवान की थाली को छेड़ना नहीं चाहिए। फिर एक दूसरा थॉट मन में आता है कि क्यों अगर मेरे बच्चे कुछ मांगे मैं कुछ दूँगी और वो मैं भूल जाऊँगी तो वो फिर से नहीं कहेंगे कि मम्मा आपने प्याज नहीं काटा मेरे लिए, तो क्या मैं अपने बच्चों को सर्व नहीं करूँगी। मैंने इसी भाव से कटोरी में प्याज काटी। फिर एक मन में फिर एक दूसरा थॉट क्वेश्चन आया कि नहीं, खेतरी बीजी हुई है, कहते हैं कि प्याज की स्मेल से खेतरी खराब हो जाती है और अछूत मान जाती है, कुछ ऐसे बोला जाता था। तो फिर मैंने ये भी थॉट आया मन में, मतलब इतना द्वंद चल रहा था। कहते हैं ना कि गुरु का जब तक हमें ज्ञान और उसका प्रकाश नहीं मिलता ना, तब तक सिर्फ लाइफ में द्वंद होता है, if and buts जिसे इंग्लिश में कहते हैं। और तो द्वंद में ही इंसान जीता है, ये करूँ ये ना करूँ, ये करूँ ये ना करूँ। तो मैंने फिर फिर एक तीसरा दिमाग बोलता है कि नहीं, अब ये तेरी टेस्टिंग है कि गुरुजी के ऊपर तुझे विश्वास है कि नहीं है, तू प्याज लेके जा। संगत जी मैंने ढक के प्याज भी रख दी वहां पे और खेतरी को कुछ भी नहीं हुआ, इतनी खूबसूरत खेतरी आई और इतना मुझे अच्छा लगा। उसके बाद संगत जी फिर मैंने नवरात्रि के फास्ट तो मैंने बंद कर दिए थे करने, और जब मैं पालम विहार शिफ्ट हुई उस वक्त मैंने ना नवरात्रि रखे, जो पिछले साल की बात बताती हूँ, दो साल हो जाएंगे इधर शिफ्ट हुए, ना मैंने खेतरी बीजी ना मैंने नवरात्रे रखे। और मैं मार्केट गई तो वो बाउल में लेके आई जरूर खेतरी बीजने वाला, लेकिन मन में मेरे ये भाव था कि नहीं, पता नहीं ऐसा लग रहा है कि गुरुजी कह रहे हैं इसमें तो पानी डाल डाल के ना पक्षियों के लिए रख दो, वही तुम्हारी खेतरी है।
तो मैंने नहीं बीजी, ना मैंने नवरात्रि करे, कुछ नहीं किया, बस ऐसे ही जय कर दिया और कुछ नहीं किया, जैसे था एज इट इज मंदिर ऐसे ही था। एक नवरात्रा ऐसे किया तो फिर यहाँ, इधर पालम विहार की बात बता रही हूँ। फिर सेकंड जब नवरात्रा आया तो मैंने कहा, गुरुजी, वो जो खेतरी होती है ना, मुझे नहीं पता उसके नियम और उसकी विधि विधान, बट मुझे सिर्फ़ इतना समझ में आता है कि गुरुजी, जब वो खेतरी आती है तो बड़ी पॉजिटिविटी सी आती है, बड़ा सुंदर लगता है उसको हरा हरा देख के तो मैं खेतरी बीज देती हूँ। तो आ, मैंने ये चीज़ संगत जी गुरुजी के साथ रह के नोटिस करी है कि गुरुजी ना अगर आपके भाव में छल खपट नहीं है ना तो चाहे वो चीज़ उनको भी ठीक नहीं लगती ना लेकिन वो हमें हमारे हिसाब से ढल जाते हैं और कई बार हम उनके हिसाब से नहीं ढलते हैं। तो गुरुजी को जैसे मैंने बोला गुरुजी ने उसी चीज़ को एग्री किया मुझे ऐसा लगा फिर मैंने खेतरी भी बीजी बहुत अच्छा लगा। और इस बार तो गुरुजी ने एकदम से ऐसा भाव डाला कि तूने जो नौ दुर्गे के रखना है वो बहुत ही प्रॉपर तरीके से, विधि विधान से और बहुत नियम से रखना है। हाँ मैंने फास्ट नहीं किया संगत जी। और जैसे कि कहते हैं ना कि अगर तुम थोड़ा सा भी नाम जपते हो या थोड़ा सा भी प्रभु से प्रेम करते हो तो अगर उसका एलिवेशन चाहते हो और थोड़ा सा आगे और थोड़ा सा और स्पीड से बढ़ना चाहते हो तो जितना अपने आहार को थोड़ा सा पवित्र रखोगे तो तुम्हारा मेडिटेशन योगा और उसमें और थोड़ा सा तुम लाइट होके और थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा उठ सकते हो। तो बस एक वही लालच साइंटिफिक रीजन लगा लो। या कुछ भी है तो मैंने गुरुजी से कहा, मैंने कहा, गुरुजी, थोड़ा सा इस बार सोच रही हूँ कि प्याज और लहसुन अवॉइड करती हूँ। तो उसमें हमारे गुरुजी का कोई ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि तुम खाओ ही या नहीं खाओ, बट हाँ अगर सत्संग में चली गई, संगत के साथ बैठी हूँ, संगत ने मांग ली तो जय गुरुजी। और गुरुजी ने भी तो यही कहा है ना कि वैसे मत खाओ, लेकिन अगर लंगर में आ गया तो तुम उसको पदार्थ की नज़र से मत देखो, वो अमृत है, उसको मत्थे लगा के तुमने खाना है। तो मैं जब पहले नवरात्रि रखती थी तो प्रॉपर मैंने ना यूट्यूब से ऐसे देख देख के रखती थी, आज कौन सी माता का है और ऐसे करके। तो वो बीच में जब गुरुजी से जुड़ी तो सब मेरा दिमाग से वैनिश हो गया, लेकिन फिर से वही पुरानी जर्नी मैंने आज फिर से थोड़ा, पर हाँ गुरुजी इतना इजी कर देते हैं। मैं सोच रही थी कब मैं यूट्यूब में जाऊँगी, कब क्या करूँगी, कौन सी माता का दिन है, उनको आज कौन से कपड़े पहनाने हैं, वो क्या खाएँगी। आज तो मैंने कहा गुरुजी इतना टाइम नहीं है और कैसे सर्च करूँ। संगत जी गुरुजी तो जान ही जान है। जैसे ही मैंने फ़ोन उठाया, एक पंकज अंकल है, उनका मैसेज आया और उनके, उन्होंने पूरा फ़र्स्ट डे क्या होता है, कौन से कपड़े पहनाए जाते हैं, वो सारा उन्होंने उसमें एक कॉम्पैक्ट सा बना के और वो पोस्ट किया हुआ। मैं इतना खुश हो गई, मैंने कहा वाह गुरुजी। और मैंने भी उन अंकल को फटाफट जय गुरुजी लिख दिया, क्योंकि मेरे मन में ये लालच कि कल के लिए भी गुरुजी इनको बोल देना, कल के लिए भी मैसेज कर देंगे। तो अनंतम शुक्राना है गुरुजी, कैसे भाव को पढ़ते हैं, कैसे अंग संग रहते हैं, हर पल संग जी वो रहते हैं। पहले मैं सोचती थी सत्संग से कैसे आंसर मिलते हैं, तो गुरुजी ने वो भी मुझे सिखाया कि जैसे अब अब मैं सारा दिन मेरा फ़ोन हमेशा चाहे मैं नीचे जा रही हूँ, चाहे मैं ऊपर जा रही हूँ, फ़ोन हमेशा मेरे साथ रहता है, या तो उसमें शब्द, मुझे ऐसा लगता है गुरुजी जो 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 आ रहा है वो सब मुझे सुनवाना चाहते हैं। तो मैं अपना उसको one to one one to one जैसे जैसे one by one one by one चीज़ें आती है और मैं सुनती रहती हूँ। कभी सत्संग आएगा, कभी शब्द आएगा, कभी प्लेलिस्ट आएगी, कभी मंत्र जाप आएगा। तो ऐसा लगता है गुरुजी मेरा हाथ पकड़ के मुझे चला रहे हैं कि अब ऐदा कर ऐदा कर, इस तरह कर, इस तरह कर। मतलब मुझे ऐसी फीलिंग आती है संगत जी। तो आ, मैं बस ऐसे ही जब आ, कोई शब्द सुनती हूँ उसके बाद कोई सत्संग आता तो मैं ज़रूर सुनती हूँ। तो उसमें मैं ये नोटिस करती हूँ कि अगर जैसे कि मान लो मैं बर्तन मांज रही हूँ तो वो आंटी जब सत्संग शेयर कर रही होंगी तो वो कहेंगी फिर मैंने बर्तन मांजे फिर मैंने उनको रखा फिर मैं ऐसे चल के गई। तो जो जो मैं कर रही होती हूँ वो सत्संग में वो आंटी बोल रही होती है। मैं इतनी सरप्राइज़ होती हूँ और मैं सारा दिन गुरुजी के साथ गप्पे लड़ा लड़ा के हंसती हूँ कि हाँ आपको सब पता है। हाँ गुरुजी आपको सब पता है। संगत जी ट्यूसडे का दिन था और केसरिया एक किसी की आंटी के यहाँ पे सुंदरकांड का पाठ भी था और सत्संग भी था। तो उस दिन आ, मैं नहीं गई थी मुझे थोड़ा और सेवा में जाना था बट मैंने कहा आंटी मुझे लाइव ले लेना। मैं लाइव सुनती रहूँगी। तो कुछ मार्केट का काम था आ, पावनी आंटी का एग्ज़ाम था लास्ट मैथ्स का तो मैं उनके साथ भी गई थी। तो मैंने कहा आंटी मुझे लाइव ले लेना। तो उन्होंने जो केसरिया रंग हनुमान जी का जो होता है संगत जी वैसा ही चोला गया था और वही पहना था गुरुजी ने। तो सारा दिन फ़ोन में जो वॉलपेपर पे जो चेंज हो हो के आते हैं क्रिकेटर सारे थे उस दिन और वो केसरिया रंग की उन्होंने ड्रेस पहनी हुई थी। मैं इतनी सरप्राइज़ थी मैंने कहा गुरुजी को सब पता है सब पता है। वो एक एक चीज़ के बारे में बताते हैं कि मेरे को सब पता है मेरे तुम पूरा सीसीटीवी कैमरे के अंडर हो और मेरी निगरानी में हो मेरी नज़र तुम्हारे पे है। तो बहुत बहुत शुक्राना है गुरुजी का जो कभी कभी एहसास होता है कि हाँ हम भी मालिक के चरणों से थोड़ा बहुत जुड़े हुए हैं और गुरुजी हमारे भी सुनते हैं। मुझे ऐसा लगता है संगत जी कि जो मैंने सीखा कि जैसे गुरुजी से नहीं जुड़े थे तो आउटर वर्ल्ड में हम थोड़ा सा कंपटीशन करते थे। इसके पास ये है, इसके पास ये नहीं है, मेरे पास ये है, ये नहीं है। ऐसे ही जब हम गुरुजी से जुड़ते हैं ना तो कभी कभी हम इस चीज़ में भी थोड़ा सा कंपटीशन वाली फीलिंग आ जाती है कि वो आंटी ज़्यादा सेवा कर रही है, वो अंकल ज़्यादा सेवा कर रहे हैं। मेरा दरबार तो ऐसा नहीं है, उसका दरबार तो ऐसा है, वो इतने अच्छे से गुरुजी को ड्रेसअप करते हैं, मैं ऐसे नहीं कर पाती। फिर गुरुजी ने मुझे यही सिखाया कि नहीं, तुम्हें सिर्फ़ अपना, अपने अंदर झांकना है, अपने अंदर की यात्रा करनी है और ये सब चीज़ों के चक्कर में नहीं पड़ना है कि किसने क्या किया, सबकी अपनी जर्नी है हर सोल की अपनी जर्नी है, किसी से गुरुजी कैसी सेवा लेते हैं, किसी से कैसी सेवा लेते हैं। तो अपने आप को इतना प्यार करो, सबसे पहले उठते ही सबसे पहले अपने पैर छुओ, अपनी आँखों में आँखें डाल के सबसे पहले अपने से प्यार करो, क्योंकि प्रभु हमारे अंदर ही है। और जैसे जैसे वो गाइड करे वैसे वैसे चलते रहो। बस ये बोलो, मैंने किस अंकल का सत्संग सुना था? कमांडर अंकल का सत्संग, उनकी एक लाइन मुझे बहुत अच्छी लगी थी जिसमें उन्होंने ये कहा था कि बस सुबह उठते ही सिर्फ़ ये बोलो गुरु जी आप मेरे और मैं आपकी हूँ, बात खत्म। तो वो कॉन्फिडेंस जितना हमारा ये कॉन्फिडेंस बढ़ेगा ना कि गुरु जी सिर्फ़ मेरे हैं, सिर्फ़ मेरे हैं। ये बात अलग है कि हमें संगत के बीच में ऐसे नहीं बोलना है या ऐसे नहीं बोलना चाहिए, लेकिन अंतर मन में गुरु जी आप मेरे हो, मैं आपकी हूँ गुरु जी बस ये रटन मुझे संगत जी, मैं मैं शुरू से बहुत ज़्यादा कोई पाठ नहीं कर पाती थी। ना मैं वैसे, मैं कहती हूँ ना कि मुझे एक जगह मैंने पढ़ा था कि गुरु नानक साहब ने परमात्मा को गा गा के पाया था। तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे तो कुछ नहीं आता था गुरुजी। बस एक मैं आँख बंद करती थी तो भी मैं आपके साथ डांस करती थी। और अब भी मैं उस शब्द में जो बीट्स आती है उनके साथ मुझे डांस ही करना आता है। तो गुरुजी मेरी तो इसी भक्ति को परवान करना और जो भारी भारी शब्द हैं, ये पाठ होते हैं, जो भी पाठ होते हैं, मुझे तो इनकी एबीसी भी नहीं आती मालिक। पर हाँ इतना मुझे पता है, इतना आपने सिखा दिया है कि बस अपने कर्मों पे, अपनी सांसों पे, अपने विचारों पे, अपने ऊपर, अपने हर कदम पे नज़र रखो, अपने हर कदम पे, अपनी हर सांस पे निगरानी रखो रखो, अपने उस हाथ की डायरेक्शन पे निगरानी रखो कि वो कहाँ जा रहा है, कैसे चल रहा है, तुम्हारे कदम कहाँ जा रहे हैं, तुम्हारे तन, मन और धन सबसे ज़्यादा मन की सेवा को मान्यता दी गई है या सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस उसको दी गई है। तो मन की सेवा से मतलब ये है कि अगर तुम खाली बैठे हो ना और फिर भी तुम्हें पता चल जाए कि आ, किसी को कोई तकलीफ़ और तुम्हारा मन अंदर से रो दे उसके लिए और उसके लिए ये यहीं से हम प्रे करें तो वो वाइब्रेशन भी वहाँ तक जाती है। तो मन की सेवा को सबसे उच, उच, मतलब ऊँचा दर दिया गया है। तो बस मैं तो यही कहती हूँ कि मालिक कभी भी मन में किसी के लिए मैल ना आए और मुझे गुरुजी सिखाते भी यही है कि अगर किसी ने सत्संग के टाइम पे या वैसे तेरे बारे में कुछ बोला है या आ, कुछ भी ऐसा हुआ है तो ये सोच लेना कि वो भी मैंने ही कराया है क्योंकि बैलेंस कुदरत का नियम है यूनिवर्स का नियम ही बैलेंस है संगत जी ये गुरुजी ने ही बताया। और आज अगर आपकी कोई तारीफ़ कर रहा है तो बिल्कुल मत करने दो और हाथ जोड़ के यही कह दो सब गुरुजी का ही है क्योंकि जहाँ तारीफ़ होगी दो शब्द तारीफ़ के होंगे तो दो शब्द बुराई के निश्चित ही हैं। ये कुदरत का नियम है। ये जिसने आपकी बुराई करी है जिसने चार लोगों के बीच में आपकी किसी कमी को बहुत ज़्यादा वैसे तरीके से उछाला उसमें पर्दा नहीं डाला तो उसमें भी यही सोचो ये मेरी गुरु की रजा है और मेरे शायद कर्म कुछ इधर उधर बढ़ रहे थे वो मेरे मालिक ने काटे हैं। सुखमनी साहब में भी है ना कि आ, आ, जो किसी के गुनाह को देख के और अनदेखा कर दे उस पर पर्दा ढक दे उससे बड़ा महात्मा या उससे अच्छा कोई इंसान नहीं है। तो बस सबके हमें मैं तो गुरुजी से यही अरदास करती हूँ संगत जी कि मुझे तो आप मालिक दिखाना भी मत मुझे ऐसी चीज़ कुछ दिखाना भी मत मुझे तो हर हर बेकार से बेकार चीज़ में से भी मुझे यही दिखाना कि इसमें से क्या अच्छा है क्योंकि मुझ मैं कौन होती हूँ। बस मालिक यही सोची बख्शें और मतलब किसी की कमियाँ एक तो दिखे ही ना, क्योंकि अभी उस अवस्था पे तो आए नहीं है कि हम किसी की कमी पे पर्दा ढकें, क्योंकि इतने शॉर्ट टेम्पर हम होते हैं कि चार लोगों के बीच में उसी टाइम पे हम हाइपर हो जाते हैं। और फिर सब हमारा जो दो मिनट का पाठ भी किया होता है, उस पर भी हमारा माइनस आ जाता है। तो मैं तो यही कहती हूँ कि गुरुजी ऐसी चीज़ दिखाना ही मत। तो बहुत शुक्राना है गुरुजी महाराज का, और बस गुरुजी ऐसे ही सेवा लेते रहें। मालिक बस अपने चरणों से लगा के रखें। संगत जी, बस आज के लिए इतना ही। एकदम से आंटी ने बोला और हुक्म था मालिक का, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मालिक की, जो उन्होंने आज मुझे चुना। और नौ दिन मालिक बहुत अच्छे से सारी अपनी सेवा करवाएँ और जो जो बताएँ गुरुजी हम कर सकें। गुरुजी इतनी शक्ति, बुद्धि और हिम्मत देना और अपने सेवा से ही जोड़ के रखना गुरुजी। अभी भी एक मैं ओल्गा आंटी का सत्संग एकदम से खाना बनाते बनाते सुन रही थी तो कहते हैं कि गुरुजी जब बहुत सेवा आती है ना और उसको भी जब हम हंस हंस के करते हैं ना तो गुरुजी बहुत खुश होते हैं। एक चीज और मैंने नोटिस करी संगत जी, कि गुरुजी का कोई पाठ हम कर पाए या ना कर पाए, चाहे हम नियम से बैठ पाए या ना बैठ पाए, हम मेडिटेशन कर पाए या ना कर पाए, पर मैं, मैंने जो महसूस किया है, अगर हम उनको याद करते करते, उनसे बात करते करते और सिर्फ घर का एक एक कोना चमकान चमकाते हैं ना, जो मैंने एक्सपीरियंस किया कि गुरुजी बहुत खुश होते हैं उस टाइम पे, बहुत ज्यादा खुश होते हैं कि बस उनको याद करते रहो और घर का एक एक कोना चमकाते रहो, अपने घर की एक एक चीज को सुव्यवस्थित तरीके से रखते रहो। और इवन गुरुजी बताते भी हैं, अगर किसी दिन आपने पूछा ना कि मुझे इस चीज की सेटिंग नहीं पता चल रही गुरुजी, आप रियली आप माने कि अगले दिन आपको ऐसा वो थॉट दे देंगे, ऐसा कुछ आंसर दे देंगे कि आपको आपका वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा कि हाँ ये सेटिंग नहीं हो रही थी इतने दिन से, और मैंने और गुरुजी ने मिलके बात करी, बैठे और सोचे सोचा उस बारे में और उस चीज़ का सॉल्यूशन निकला और वो सॉल्यूशन बहुत ही खूबसूरत निकलता है। तो गुरुजी का अनंतम शुक्राना, महाराज के चरणों में वंदन, और गुरुजी आपकी सेवा में कोई गलती हुई हो तो माफ़ करना, और संगत जी आप भी कुछ सत्संग में मैंने कुछ ऐसा बोल दिया हो तो सॉरी, आप भी माफ़ करें। बहुत बहुत शुक्राना गुरु महाराज का, अनंतम शुक्राना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।